जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम मानस jyotish ज्ञान में। मैं हूं आपके साथ आपका अपना आचार्य राज मिश्रा। तो मेरे मकर राशि के प्यारे जातक जातिका, कैसा व्यतीत होगा आपका जून 2023, बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए। एक तो सबसे पहले काल पुरुष के दसम भाव की राशि और उसके साथ जीवन में जून में बहुत सारे महत्वपूर्ण बदलाव आपके लिए आते हुए दिख रहे हैं। मैं चाहता हूं कि सभी चीजों की जानकारी आपको विस्तार के साथ दी जाए, आपके लिए जो लाभप्रद हो ऐसी जानकारी आपको प्रदान की जाए। इस महीने कुछ खास प्रकार के संयोग आपकी राशि में बन रहे हैं जो एक बड़ा बदलाव आपके जीवन के अंतर्गत लेकर के आएंगे। सभी चीजों के बारे में बहुत विस्तार से आपको जानकारी देंगे, लेकिन सबसे पहले कुछ आपके स्वभाव के बारे में जानकारी, आपके नेचर के बारे में जानकारी, जिससे आप समझ पाएं कि मेरी राशि मकर है। मैंने पहले भी आपके बारे में बहुत सारी जानकारी दिया है, आप लोगों ने उसको अप्रिशिएट किया है, आपने देखा, आपने कमेंट करके मुझे बताया कि हां शत प्रतिशत ये चीजें हंड्रेड परसेंट हमारे साथ मैच करती है। तो आज फिर से एक जो सबसे महत्वपूर्ण चीज मैंने मकर राशि के बारे में देखी, और आप कहेंगे कि ये तो मेरी बात हो रही है। जीवन में स्थिरता नहीं मिल पाती है मकर राशि को। जीवन में इतने सारे बदलाव होते हैं, एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो दूसरी प्रॉब्लम आती है, दूसरी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो तीसरी प्रॉब्लम आती है। जीवन में अधिकतम कार्य बदलना पड़ता है, जीवन में अधिकतम नौकरी बदलना पड़ता है, और ये होते हुए बदलाव से मकर राशि के लोग बहुत परेशान रहते हैं। ये मैंने मकर राशि के बारे में विशेष रूप से जाना है। तो मैं स्पेशली अगर इस नेचर की बात करूं तो देखने को मिला है, जल्दबाज होने से आपको बचना होता है। जल्दबाजी आपकी सबसे बड़ी शत्रु होती है, तो जल्दबाज होने से अपने आप को स्पेशली बचाने की आवश्यकता है आपको। तो इस महीने हम बात करेंगे, ये, ये तो एक नॉर्मल चीजें थी जिस पर हम चर्चा कर रहे थे, लेकिन आपके लिए क्योंकि आपकी राशि स्वामी शनि सेकंड हाउस में हमेशा की तरह गोचर कर रहे हैं, फोर्थ हाउस में आपके इस बार गोचर करेंगे बृहस्पति, बुध और राहु। स्वामी आपके फोर्थ हाउस के सेवंथ हाउस में इस महीने में आपको प्रॉपर्टी मिलने जा रही है। ये एक अच्छा संयोग है आपके लिए। आप नए घर में प्रवेश करेंगे, प्रॉपर्टी सर्च कर रहे थे, प्रॉपर्टी आपको मिलने जा रही है। वाहन इत्यादि का लाभ इस माह आपको जरूर नजर आता हुआ दिख रहा है। मेरी दृष्टि में जरूर आपको वाहन इत्यादि का लाभ मिलेगा। इस महीने विदेश यात्रा के लिए बड़ा शानदार योग आपके लिए बनता हुआ दिख रहा है।
जीवन साथी के साथ इस महीने दो तीन चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो सबसे पहले जीवन साथी के जीवन में अच्छा परिवर्तन होगा, यानी उनको अच्छी नौकरी मिले, अच्छी सफलता मिले, जीवन में आगे बढ़ेंगे, ऐसा जरूर होगा। लेकिन उसी के साथ उनके विचारों में आए हुए परिवर्तन से आपका मन बहुत खिन्न रहेगा, बहुत परेशान रहेगा। इस महीने जो मुझे नजर आ रहा है और जो अभी तक मुझे नजर आ रहा है, आपके साथ जो हो रहा है, कर्ज की परिस्थिति से आप बहुत परेशान हैं। इवन मैंने देखा है डे टू डे लाइफ को लेकर के, डे टू डे लाइफ को लेकर के धन की दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, कर्ज की परिस्थिति को लेकर के परेशान रहते हैं। इस महीने भी अगर बात किया जाए तो मैं कर्ज को लेकर के पंद्रह दिन जो स्टार्टिंग के हैं वहां तक आपको परेशान होता हुआ देख रहा हूं, बट पंद्रह दिन बाद जो आर्थिक परिस्थितियां हैं वो निश्चित रूप से आपकी बेहतर होगी। नए कार्य के संयोग बनेंगे, जीवन में आगे बढ़ने का आपको रास्ता मिलेगा, मन में प्रसन्नता रहेगी। विदेश यात्रा का सुंदर संयोग बने, इस प्रकार की परिस्थिति दिख रही है। लेकिन एक और चीज, संतान को लेकर के इस महीने आप चिंतित रहेंगे, ऐसा संयोग दिखता है। प्रेमी प्रेमिका आपस में प्यार का इजहार हो, विवाह के लिए बात आगे बढ़े, इस प्रकार की परिस्थिति आपकी राशि में नजर आ रही है। लाभेश सेवंथ हाउस में होगा। लाभेश का सेवंथ हाउस में जाकर के बैठना इस चीज को दर्शाता है कि जीवन साथी के मन में असामंजस्य का माहौल रहेगा, मतलब एक शंका की भावना उत्पन्न होगी, जो आपने नहीं किया है उसको लेकर के जीवन साथी को लोग भड़काएं, उसकी शंका उत्पन्न हो और वो शायद आपके लिए थोड़े पीड़ादायक माहौल बनाए, आपके घर में अशांति के वातावरण को तैयार करे, इस प्रकार की परिस्थिति होगी। बच्चों के बिहेवियर को लेकर के इस महीने, बच्चों के बिहेवियर को लेकर के इस महीने जो मकर राशि के जातक जातिकाएं हैं वो थोड़ा परेशान रहें, इस प्रकार की परिस्थिति दिखती है। खैर, आप जानते हैं कि थोड़े समय में बहुत सारी जानकारी देना पॉसिबल नहीं होता है, इसीलिए रात को नौ बजे और दोपहर को बारह बजे आपके साथ लाइव जुड़ता हूं। आप मुझे कॉल कर सकते हैं, लाइव में मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं और जो भी जानकारी आप प्राप्त करना चाहते हैं या करना चाहती हैं लाइव में फ्री ऑफ कॉस्ट प्राप्त कर सकते हैं। अगर विस्तार से बात करना है तो कॉल अपॉइंटमेंट लेकर के जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब इस कार्यक्रम को यहां पर विराम दूंगा, जुड़ेंगे आपके साथ एक नए कार्यक्रम में। तब तक के लिए आप बहुत प्रसन्न रहिए, शुभकामना, जय श्री राम, बहुत धन्यवाद।